हेलो फ्रेंड्स, आज हम CHATPAT CHATTOR KITCHEN में बनाने वाले हैं नारियल के लड्डू। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। यहाँ मैंने लिया है एक चम्मच घी, दो से तीन चम्मच MILK POWDER, तीन से चार चम्मच SUGAR और यहाँ पे मैंने कच्चा नारियल को मिक्सर में पीस लिया है। तीन से चार इलायची ले ली है। एक पैन को गैस में रख के गैस का फ्लेम हमने ऑन कर लिया है। पैन में अब हम घी को डाल लेंगे। घी को हमें अच्छे से मेल्ट कर लेना है। जब घी मेल्ट हो जाए तब हमें पिसे हुए COCONUT को डाल लेना है। पाँच से छः मिनट तक हमें इस COCONUT को सेक लेना है। COCONUT को सेकते समय हम गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। देखिए हमारे COCONUT यहाँ पे सिक चुके हैं। जब COCONUT सिक जाए तब हम उसमें सारा का सारा MILK POWDER डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट तक मिक्स करने के बाद हम हम इसमें चीनी डाल लेंगे। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच चीनी यूज़ की है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे कि ये अच्छे से बाइंड हो जाए। पाँच से छः मिनट तक हम इसको लो फ्लेम में यूँ ही पकाएंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें इलायची पाउडर को डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। छः से सात मिनट तक हम इसको मीडियम फ्लेम में यूँ ही पकाएंगे। छः से सात मिनट पकाने के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के बाद हम इसकी गोलियां बना लेंगे। इस तरह ladoo का शेप देने के बाद हम ड्राई COCONUT POWDER में हम इसको अच्छे से लपेट लेंगे।
थोड़ा सा हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छे से इसमें चिपक जाए। यहाँ पे हमारा एक Ladoo बनके तैयार हो चुका है। अब हम दूसरा Ladoo बनाने के लिए थोड़ा सा डो लेंगे, उसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। इसको भी हमें प्रेस करके लड्डुओं का शेप दे देना है। जब ये शेप में आ जाए तब हम इसको भी ड्राई COCONUT POWDER में अच्छे से मिला लेंगे। इसको भी पहले वाले की तरह अच्छे से दबा लेंगे ताकि ये इसमें अच्छे से चिपक जाए। इस तरह हमारा दूसरा Ladoo भी बनके तैयार हो चुका है। अब हम तीसरा Ladoo भी इसी तरह बना लेंगे। यहाँ पे हमारा तीसरा Ladoo भी बनके तैयार हो चुका है। चौथे Ladoo को भी हम उसी तरह बना लेंगे। यहाँ मैंने लगभग आधा कटोरी Coconut से चार Ladoo बनाकर तैयार कर लिए हैं। यहाँ पे हमारा चौथा Ladoo भी बनके तैयार हो चुका है। लो तैयार है हमारे Coconut Ladoo. मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.